नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Bihar की अब तक की बड़ी खबरों को। Bihar में पहला expressway बनने का रास्ता हुआ साफ। Bihar के पहले expressway पर बनने का रास्ता साफ हो चुका है, जिसके बाद मगध क्षेत्र के औरंगाबाद से मिथिला के जयनगर तक expressway का निर्माण करवाया जाएगा। दक्षिण से उत्तर Bihar को जोड़ने वाले औरंगाबाद से नेपाल सीमा पर स्थित जयनगर तक बनने वाले दो सौ इकहत्तर किलोमीटर लंबी सड़क को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की भू अर्जन समिति की तरफ से बनाने की मंजूरी दे दी गई है। अधिसूचना जारी करते हुए नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के नाम पर मशहूर सड़क के लिए भू अधिग्रहण का काम शुरू हो गया है। पटना स्थित Bihar के छह जिलों से होकर यह expressway गुजरेगी, जो जिसके बाद आने वाले दिनों में इसका टेंडर और निर्माण भी शुरू हो जाएगा। इतना ही नहीं, इसका संपर्क जीटी रोड से भी किया जाएगा। JEE और नीट परीक्षार्थियों को रेलवे ने दी बड़ी राहत। JEE और नीट परीक्षार्थियों को हो रही परेशानी को ध्यान में रखते हुए रेलवे ने बड़ी राहत दी है, जिसके तहत 1 सितंबर से शुरू हो चुकी परीक्षा के लिए रेलवे की तरफ से स्पेशल MEMU और DEMU ट्रेन चलाने की पहल शुरू कर दी गई है। दानापुर रेल मंडल समेत पूरे पूर्व मध्य रेल के कुल 20 जोड़ी ट्रेनों का परिचालन करवाया जा रहा है। पूर्व मध्य रेल के CPRO Rajesh Kumar ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि 13 सितंबर तक आयोजित किए जाने वाली परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए छात्रों को परीक्षा सेंटर तक आने जाने की सुविधा हेतु राज्य सरकार की तरफ से Bihar राज्य में पैसेंजर ट्रेन चलाने की मांग की गई थी। इसी को ध्यान में रखते हुए जिन रूट पर ट्रेन चलाई जाएगी उस पर पड़ने वाले स्टेशन पर अनारक्षित टिकट काउंटर खोले जा रहे हैं। Patna New Delhi Rajdhani Express पहली बार दौड़ी 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। राजेंद्र नगर Patna New Delhi Rajdhani से सफर करने वाले यात्री अब कम समय में आसानी से सफर कर पाएंगे, क्योंकि इस ट्रेन की अधिकतम स्पीड 130 किलोमीटर प्रति घंटे तक कर दी गई है। पहले यह ट्रेन 100 से 110 किलोमीटर की रफ्तार से चलाई जाती थी। मंगलवार को पटना से पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन तक ट्रेन 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाई गई है। दानापुर मंडल के डीआरएम सुनील कुमार ने इस बात की जानकारी दी और बताया है कि इस रेलखंड पर पहली बार ट्रायल के बाद यात्री ट्रेन इतनी गति से चलाई गई है, जिसके बाद अब यात्रियों को सफर करने में कम समय लगेगा। और इसके साथ ही रेल मंत्री पीयूष गोयल ने भी इस बात की जानकारी दी और बताया है कि रेलवे के मिशन रफ्तार को एक नई कामयाबी मिली है। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे Tochi रैना और Narendra Jha की। Tochi रैना का जन्म 2 सितंबर 1965 में Bihar के दरभंगा जिले में हुआ था। तोची पेशे से एक संगीतकार है। Tochi रैना संगीतकार के साथ साथ कंपोजर भी हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने अपनी पहचान प्लेबैक सिंगर के तौर पर भी बखूबी बनाई है। उन्होंने ये जवानी है दीवानी फिल्म में कबीरा गाने के लिए खास पहचान मिली थी। इतना ही नहीं, उन्होंने वेकअप सिड में एक तारा गाना समेत कई गानों को भी अपनी आवाज दी है। वहीं Narendra Jha की बात करें तो Narendra Jha का जन्म 2 सितंबर उन्नीस सौ बासठ को राजधानी पटना में हुआ था। Narendra Jha पेशे से एक टीवी कलाकार थे। उन्होंने कई सारे फिल्मों में भी काम किया था, जिसमें हैदर, हमारी अधूरी कहानी, मोहनजोदारो, फोर्स टू समेत कई सारी फिल्मों में देखे गए थे। आखिरी बार वो रेस थ्री फिल्म में नजर आए थे। हालांकि 14 मार्च 2018 को उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया था।
आगामी विधानसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे कई बड़े प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास। जहां एक तरफ Bihar में मुख्यमंत्री Nitish Kumar लगातार कई प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास और उद्घाटन करते देखे जा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इसमें शामिल होने वाले हैं। मिली जानकारी के अनुसार 11 सितंबर से 18 सितंबर के बीच में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Bihar को कई तोहफा देने वाले हैं, जिसके तहत इस दौरान आयोजित कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शिलान्यास और उद्घाटन किया जाएगा, जिसकी पुष्टि पथ निर्माण विभाग की तरफ से कर दी गई है। विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिन योजनाओं का शिलान्यास करेंगे उसमें गंगा नदी के समानांतर चार लेन पुल का, जिसका टेंडर एसपी सिंगला को मिल चुका है। इसके साथ ही पटना गया ढोबी फोर लेन सड़क, पूर्णिया नरेंद्रपुर फोर लेन सड़क, रजौली बख्तियारपुर फोर लेन सड़क और आरा मोहनिया फोर लेन सड़क प्रमुख है। इन योजनाओं की लागत पंद्रह हजार करोड़ से अधिक है। हाईकोर्ट जल्द ही वर्चुअल कोर्ट में होगा तब्दील। कोविड 19 के माहौल के बीच Patna High court की सुनवाई पर काफी ज्यादा असर देखने को मिला है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से कुछ मामलों की सुनवाई जरूर हो रही है, लेकिन अब वर्चुअल कोर्ट बनाने की तैयारी हो रही है, जिसकी जिम्मेदारी Bihar state electronics development corporation को दे दी गई है। इस कॉर्पोरेशन के जीएम हरिशंकर द्विवेदी के अनुसार काम शुरू हो चुका है। छह से आठ हफ्ते में वर्चुअल कोर्ट बनकर तैयार हो जाएगा। कॉर्पोरेशन के मैनेजर की माने तो सीमित संख्या में वर्चुअल कोर्ट में सुनवाई करना संभव है। सुनवाई नहीं होने से अधिकांश वकीलों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। इतना ही नहीं, वकीलों के साथ रहने वाले मुंशियों के लिए भी परिवार चलाना मुश्किल हो गया है। ऐसे में वर्चुअल कोर्ट काफी मददगार साबित होगा। आपको बता दें, पिछले कई महीनों से कोरोना के कारण रेगुलर कोर्ट में सुनवाई नहीं हो पा रही थी। Bihar के अधिकांश हिस्सों में अगले 48 घंटों में बारिश होने की जताई गई संभावना। Bihar के अधिकांश जिलों में आने वाले 48 घंटों में बारिश होने की संभावना जताई गई है, जिसके तहत तापमान अपने सामान्य स्तर पर बना रहेगा। मौसम विभाग के वैज्ञानिक शैलेंद्र कुमार पटेल की माने तो पिछले 24 घंटे में मानसून की गतिविधि धीमी दिखाई दी है, लेकिन राज्य में एक दो स्थान पर हल्की बारिश दर्ज की गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, मानसून चार महीने का होता है, जिसमें लगभग पचहत्तर फीसदी मानसून पूरा हो चुका है। राज्य में बारिश सामान्य से उन्नीस फीसदी अधिक दर्ज की गई है। Bihar में एक जून से लेकर इकतीस अगस्त तक बारिश नौ सौ बावन मिलीमीटर दर्ज की गई है, जो कि अपने आप में एक नया रिकॉर्ड है। हालांकि इस बार की बारिश किसानों के लिए बड़ी सौगात लेकर आई है, मगर कुछ जिलों में बाढ़ ने परेशानी बढ़ा रखी है। पटना के महावीर मंदिर से दान किए गए देसी घी से रामलला के दरबार में दीप होगी प्रज्वलित। रामलला के दरबार में अखंड ज्योति को प्रज्वलित करने के लिए पटना के महावीर मंदिर में शुद्ध देसी घी का दान किया गया है। महावीर मंदिर न्यास के सचिव पूर्व आईपीएस अधिकारी किशोर कुणाल ने राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महामंत्री चंपत रॉय को ग्यारह सौ पच्चीस किलो देसी घी दान में दिया है। इस घी से रामलला के दरबार में तीन साल तक निरंतर अखंड ज्योति प्रज्वलित की जाएगी। ज्ञात हो, भगवान राम के जन्म स्थान पर राम मंदिर निर्माण के लिए देश के कोने कोने से दान धर्म किए जा रहे हैं। पटना के महावीर मंदिर की तरफ से भी मंदिर के रामलला की पूजा के लिए ग्यारह सौ पच्चीस किलो देसी घी को दान दे दिया गया है। यह घी पचहत्तर कंस्तरों में भरकर अयोध्या भेजी गई है। उप मुख्यमंत्री Sushil Kumar Modi ने Lalu Prasad Yadav को मिल रहे पांच सितारा सुविधाओं को संज्ञान में लेने की कही बात। उप मुख्यमंत्री Sushil Kumar Modi ने विधानसभा चुनाव से पहले राजद के प्रमुख Lalu Prasad Yadav को निशाने पर लिया है, जिसके तहत उन्होंने झारखंड सरकार पर भी खूब टिप्पणी की है। Sushil Kumar Modi ने कहा है कि सलाखों के पीछे चल रहे लालू यादव को राजकीय अतिथि जैसे पांच सितारा सुविधाएं मुहैया करवाई जा रही हैं। इसको लेकर सीबीआई को संज्ञान लेने की जरूरत है।
इसके तहत उन्होंने ट्वीट करते हुए आगे लिखा कि Lalu Prasad Yadav से मिलना रोजाना हो रहा है, जिसके तहत दर्जन भर लोग उनके बंगले पर पहुंच रहे हैं। Bihar में चुनावी मैदान में उतरने के 200 से ज्यादा लोग रांची जाकर के उन्हें बायोडाटा दे चुके हैं। झारखंड सरकार अपने नियमों की धज्जियां उड़ाकर सलाखों के पीछे बैठे बैठे पार्टी चलाने में राजनीतिक भूमिका निभाने का मौका दे रही है, तो हम चुनाव आयोग से हस्तक्षेप करने की अपील करते हैं। इस पूरे मामले में सीबीआई को संज्ञान लेना चाहिए। मांझी की तरफ से एनडीए में जाने के ऐलान पर राजद ने ली चुटकी। पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के प्रमुख जीतन राम मांझी ने एक बार फिर से पाला बदलने का फैसला कर लिया है। हालांकि इसके ऐलान को लेकर मांझी लगातार सस्पेंस बनाकर रखे हुए थे, मगर अब मांझी ने साफ कर दिया है कि तीन सितंबर को वो एनडीए का हिस्सा होने वाले हैं, जिसके बाद उनके इस फैसले पर राजद की तरफ से चुटकी ली गई है। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा है कि कोऑर्डिनेशन कमेटी तो बहाना था, दरअसल एनडीए में जाना था। उन्होंने कहा कि मांझी जी को अपमानित किया गया था तो वो हमारे साथ ही आए थे, हमने उनका सम्मान किया और फिर से गए हैं तो बस अच्छे से वहां रहे। राजद की तरह से आगे यह भी कहा गया है राजद की तरफ से आगे यह भी कहा गया कि लोकसभा में महागठबंधन की पतवार तो मांझी जी के हाथ में ही थी, लेकिन उन्होंने इसे डुबो दिया। अब वहां डुबोने के बाद विधानसभा में एनडीए की नाव डुबोने गए हैं। आगामी विधानसभा चुनाव से पहले जदयू के लाइव पोर्टल की हुई शुरुआत। Bihar विधानसभा चुनाव को लेकर सत्ताधारी जदयू पूरी तरीके से हाईटेक हो रही है। वहीं जदयू की तरफ से लाइव पोर्टल की शुरुआत भी की गई है। जदयू के नए ऑफिस में बने नए हॉल में इसकी शुरुआत की जा चुकी है, जिसकी मदद से मुख्यमंत्री Nitish Kumar के वर्चुअल रैली का आयोजन करवाया जाएगा। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के गुजर जाने के बाद राष्ट्रीय शोक के दौरान सादे समारोह में जदयू लाइव पोर्टल का लोकार्पण किया गया है। जदयू के पोर्टल में मुख्यमंत्री Nitish Kumar के कामों की पूरी जानकारी भी मुहैया करवाई गई है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री की यात्राओं और भाषण को पोर्टल में पूरा संग्रह किया गया है। गया बॉर्डर को किया गया सील। कोविड नाइन्टीन के माहौल में पितृपक्ष मेले में शामिल होने वाले लोगों को ध्यान में रखते हुए गया बॉर्डर को पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार पितृपक्ष मेले तक गया के अंतर्जिला और अंतर्राज्यीय सीमा के मुख्य मार्ग के बॉर्डर को सील रखा जाएगा। मेला अवधि तक गया के तीर्थयात्रियों की एंट्री नहीं होगी। इन जगहों पर सीलिंग पॉइंट निर्धारित कर पुलिस पदाधिकारी और जवानों की प्रतिनियुक्ति की जाएगी ताकि जिले में पितृपक्ष में आने वाले तीर्थयात्रियों को प्रवेश करने से रोका जा सके। साथ ही सरकार द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन भी किया जा सके। आदेश का पालन नहीं करने वाले तीर्थ यात्रियों के खिलाफ सख्ती से पेश आया जाएगा। सभी एसडीओ, एसडीपीओ, पुलिस उपाधीक्षक अपने अपने क्षेत्र में इसे लागू करेंगे। साथ ही अपने अपने क्षेत्र में सुरक्षा एवं विधि व्यवस्था के संपूर्ण प्रभाव से रहेंगे। चेन्नई सुपर किंग्स के तेरह सदस्यों का फिर से हुआ कोविड 19 जांच। चेन्नई सुपर किंग्स के तेरह सदस्यों का फिर से कोविड 19 का जांच करवाया गया है, जिसके बाद इन सभी सदस्यों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। आईपीएल टीम के सीईओ के एस विश्वनाथ ने इस बात की जानकारी दे दी है। पिछले हफ्ते हुए कोविड 19 की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद उनकी रिपोर्ट अब नेगेटिव आने की पुष्टि कर दी गई है। भारतीय टीम के तेज गेंदबाज दीपक चाहर और भारत टीम ए के बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ उन तेरह सदस्यों में शामिल थे जो कोविड 19 की परीक्षा में पॉजिटिव पाए गए थे। हालांकि अब इन सब की रिपोर्ट नेगेटिव आ गई है, जिसके बाद टीम ने राहत की सांस ली है। वहीं मीडिया से बातचीत के दौरान विश्वनाथ ने बताया कि हां, सभी तेरह सदस्य कोविड 19 के लिए नेगेटिव पाए गए हैं। तीन सितंबर को उनका एक और परीक्षण होगा, जिसके बाद चार सितंबर से ट्रेनिंग शुरू होने की संभावना है।
चार सितंबर से मुजफ्फरपुर के पताही कोविड 19 सेंटर में मरीजों की भर्ती होगी शुरू। चार सितंबर से मुजफ्फरपुर के पताही कोविड 19 सेंटर में मरीजों की भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। पताही एयरपोर्ट पर सेना की तरफ से बनाए गए कोविड 19 अस्पताल का उद्घाटन पूर्व राष्ट्रपति के गुजर जाने के बाद सात दिन के राजकीय शोक के कारण टाल दिया गया है। चार सितंबर से अस्पताल में मरीजों का इलाज भी शुरू हो गया है। वहीं डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने इसकी जानकारी दी है। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया के बाद मरीजों की भर्ती करवाई जाएगी। साथ ही अस्पताल पूरी तरह बनकर तैयार हो चुका है। इस अत्याधुनिक अस्पताल में सेना के तीस डॉक्टर इलाज करेंगे। पाँच सौ बेड के अस्पताल में एक सौ पचहत्तर बेड आईसीयू के लिए समर्पित किए जाएंगे। वहीं हर बेड पर ऑक्सीजन समेत सभी अत्याधुनिक सुविधाओं को भी मुहैया करवाया जाएगा। भारत में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या पहुंची अड़तीस लाख के पार। देश में कोविड 19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते चौबीस घंटे में कुल मिलाकर अठहत्तर हजार से ज्यादा मामलों की पुष्टि की गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की माने तो बीते चौबीस घंटे में अठहत्तर हजार तीन सौ संतावन नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद संक्रमितों की संख्या सैंतीस लाख उनहत्तर हजार पाँच सौ उनतीस पर पहुंच गई है। वहीं बीते दिन चौबीस घंटे में एक हजार पैंतालीस लोगों की जान जा चुकी है, जिसके बाद जान गंवाने वालों की संख्या छियासठ हजार तीन सौ तैंतीस पर पहुंच गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की माने तो देश में कोविड 19 से रिकवरी दर छिहत्तर दशमलव नौ आठ प्रतिशत पर पहुंच गई है, यानी कि कुल संक्रमित मामलों के सक्रिय मरीज इक्कीस दशमलव दो पाँच प्रतिशत है। वहीं जान गंवाने वालों की दर में भी गिरावट देखी गई है, जिसके बाद यह दर एक दशमलव सात पाँच प्रतिशत दर्ज की गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार जीतन राम मांझी का एनडीए में शामिल होने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।